नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपकी अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Baroda T20 का सेकेंड मैच जो खेला जाएगा TIT vs CHA के बीच। वीडियो में गाइस आपको मिलेगा ना डोमेस्टिक इनके एक लीग हुआ था जहाँ पे बहुत सारे प्लेयर्स खेले थे, तो हम लोग उसको पैरामीटर मान सकते हैं। उसमें बैटिंग में क्या कुछ हुआ था, क्या कुछ परफॉर्मेंस था दोनों ही टीम के प्लेयर्स का, बॉलिंग में क्या कुछ था, खास करके बॉलिंग गाइस। सुकृत पांडे जो बैटिंग सेक्शन में तीन मैच में सात विकेट निकाला था, बहुत इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है कुछ जो आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो मेक श्योर करो वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना एंड अगर चैनल में नहीं हो ना तो सबसे पहले गाइस सब्सक्राइब करो, क्योंकि फ्यूचर में गाइस और दो टीम खेलेंगे इस लीग में। इसके बाद शारजा डी ट्वेंटी होगा, जहाँ पे सॉरी शारजा टी ट्वेंटी होगा, आठ टीम्स खेलेंगे, तो उसकी भी कवरेज आपको इसी चैनल में मिलेंगे। तो चैनल में नहीं हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब करो and final update future update के लिए एक बजे से पहले तक टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, या फिर कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ लिंक से भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो, या फिर सर्च कर सकते हो at the rate team F D F. For final update future update जरूर से आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना। वेन्यू कहाँ पे होगा मैच? अलेम्बिक क्रिकेट ग्राउंड पे, वडोदरा पे है ये ग्राउंड। यहाँ पे ना डोमेस्टिक के दो मैच हुआ था, जहाँ पे ना मैंने एक चीज़ नोटिस किया था, एक मैच में 116 रन के करीब बना था और एक मैच में 70-80 रन के करीब बना था। तो ये जो ग्राउंड है ना बेसिकली बहुत ज़्यादा स्कोर बनते नहीं है, स्टिल पिच थोड़ा सा न्यू रहेगा तो 140, बट जब मैंने पिच देखा था ना तब मैंने एक चीज़ नोटिस और किया था कि पिच का एक साइड में ना एकदम से ग्रीन है और एक साइड में ना थोड़ा सा कम ग्रीन और थोड़ा सा जो ड्राई है वो है। तो यहाँ पे ना पिच दोनों तरीके से, मतलब बॉलर जो है ना वो मीडियम पेसर जो है और जो स्पिनर्स है सभी को हेल्प करेगा, बट हाँ ट्रेडिशनली लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो मेक श्योर करो वीडियो अंत तक देखो and left arm orthodox bowlers कौन है उनको मार्क करके रखो और उनको अपनी टीम से ना ड्रॉप करने का मतलब सोचना भी मत, ठीक है। For final update future update Telegram join हो जाना, मैं आता हूँ analysis में, लाइक करके स्टार्ट रखना। टी आई टी से कुछ प्लेयर्स जो बैटिंग से परफॉर्मेंस अच्छा था इनके लास्ट टी ट्वेंटी सीरीज़ में, सुकृत पांडे तीन मैच एक सौ सत्ताईस रन चौंसठ चौंसठ का एवरेज, एल पधियार चार मैच में 82 रन 27 का एवरेज, आर वसावा चार मैच में तिहत्तर रन 24 का एवरेज और टी बेदा देना गाइस तीन मैच में बहत्तर रन एंड 36 का एवरेज था। बॉलिंग से गाइस इनका देखो सी एच ए से कोई भी बैट्समैन बहुत ज़्यादा रन बनाया नहीं था, क्योंकि इनके बैट्समैन को रोटेशन करके यूज़ कर रहा था और बैट्समैन ने बहुत ही कम रन बनाया, तो इनका बैटिंग से परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था तो मैंने लिखा नहीं। बट टी आई टी के बॉलिंग में से भी परफॉर्मेंस, सुकृत पांडे तीन मैच में सात विकेट। मैंने एक चीज़ नोटिस और किया कि सुकृत पांडे जो है ना गाइस, इन्होंने क्या किया, ज़्यादातर मैचेस में बैटिंग फर्स्ट किया। बैटिंग फर्स्ट करते हुए ना बैटिंग से तो स्कोर कर रहे थे क्योंकि वन डाउन खेलता है, इनका आइडियल पोजीशन है, टू डाउन भी खेल सकते हैं, बट बॉलिंग में ना इन्होंने कहाँ पे बॉलिंग किया, इन्होंने ना टेलेंडर्स को ज़्यादा बॉलिंग कराया, तो एकदम से विकेट टेकर नहीं है, बट हाँ अक्सर ऐसा होता है कि टीम अगर बड़ा स्कोर करे और सेकंड इनिंग्स में टीम चेज ना कर पाए तो ये टेलेंडर्स को आके विकेट निकालता है। तो मैं मानता हूँ कि बॉल फर्स्ट करेगा तो एक बढ़िया कैप्टन पिक है, सॉरी बैट फर्स्ट करेगा तो एक बढ़िया कैप्टन पिक है सुकृत पांडे।
एंड टीम में तो रखना ही है, बॉल फर्स्ट बॉल सेकंड दोनों कंडीशन में टीम में रखना है। बी टुनगारे चार मैच में सात विकेट निकाला, बॉल फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक। देव पटेल सबसे बढ़िया differential pick, left arm orthodox, इस पिच को ना ट्रेडिशनली सपोर्ट करता है। एल तोक्सिया चार मैच में चार विकेट, अंश पटेल चार मैच में पाँच विकेट, एक लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलर है। जैनिल पंडित तीन मैच में चार और जयपाल चार ने तीन मैच में तीन विकेट निकाले हैं सी एच एस से, ठीक है। टी I T से मैं बताऊं, आदित्य मेनन ओपन करते हुए दिखेगा एल पदियार के साथ। गाइस ये जो दोनों टीम के प्लेयर्स है ना, ये सभी अलग अलग टीम से खेले थे, इनके जो लास्ट टी ट्वेंटी हुआ था उसमें भी। तो मुझे स्टिल मैंने सोचा कि चलो एक रिकॉर्ड आपको शो कर दूं जो पैरामीटर के रूप से आप यूज़ कर सकते हो, कितना ज़्यादा यूजफुल होगा ये आप कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस। एंड वीडियो पूरा देखोगे तो नो डाउट आपका टीम बहुत बेटर परफॉर्मेंस कर पाएगा, क्योंकि इससे ना आपको हिडन रिकॉर्ड्स बहुत सारे मिलेंगे। प्रोबल बैटिंग ऑर्डर में आदित्य मेनन एल पधियार के साथ ओपन करेंगे। सुकृत पांडे आपको वन डाउन खेलते हुए दिखेगा, टू डाउन अंश त्रिवेदी, टी बेदादे आपको थोड़े से नीचे खेलते हुए दिखेंगे। अब ये जो प्लेयर्स होते हैं ना, अनिल त्रिवेदी हो गया, टी बेडाडे, स्पेशली बेडाडे क्योंकि केवल बैटिंग करेंगे, इनका बैटिंग फर्स्ट ही इंपॉर्टेंट ज़्यादा होता है, बैटिंग सेकंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते नहीं है। अनिल त्रिवेदी सेम बात, बैट फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे कंपेयर टू बैट सेकंड, क्योंकि नीचे के बैट्समैन को आप चेजिंग में मत लेना, क्योंकि अंडर प्रेशर सेकंड इनिंग्स में खास करके इंडियन डोमेस्टिक लीग में रन करना बहुत मुश्किल होता है। देखना दस में से सात से छः आठ बार स्कोर नहीं कर पाएगा प्लेयर, तो हमें ना इनको बैक नहीं करना है। हमें इस टीम से अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है ना तो इनके बॉलर्स को बैक कर देना है, ध्यान देना है इसमें, ठीक है। और नीचे से खेलेंगे गाइस, इनसे बॉलिंग से ना मेन होंगे देव पटेल और शैलेंद्र यादव, ये दो सबसे बड़े बॉलर है इस टीम का, और इन दोनों को ना एकदम से बॉलिंग से एकदम से ड्रॉप मत करना, मैं बता दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे बॉल फर्स्ट बॉल सेकंड दोनों कंडीशन में। आदित्य मेनन विद बैट नब्बे मैच में पच्चीस का एवरेज, पच्चीस छियासठ रन है, अड़सठ ओवर में सात ओवर, बॉलिंग छोड़ दो, बैटिंग से डिसेंट स्कोर है, बहुत हाई नोट्स नहीं है, बट हाँ आप ट्राई कर सकते हो। सुकृत पांडे नाइन्टी टू मैच चालीस का एवरेज, देखो कितना ज़्यादा एवरेज है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, बहुत ज़्यादा रन है, ओवर्स भी अच्छे खासे और उनके थोड़े से कम है बट मैनेजेबल है। तो मेरी टीम का एकदम से मस्ट पिक है और बढ़िया सा कैप्टन पिक है, स्पेशली बैट फर्स्ट। बार बार बता रहा हूँ क्योंकि चेजिंग में रन करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है वन डाउन टू डाउन के लिए, बट स्टिल बैट फर्स्ट करेगा तो यूजुअल इंपॉर्टेंट, और हाँ विकेट भी निकाल सकते हैं बॉलिंग से। तन्मय बेदार्दे पचास मैच में तीस का एवरेज, बैट फर्स्ट ट्राई करना, बैट सेकंड में मैं प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि पचास मैच में केवल नौ ही विकेट है, ज़्यादा बॉलिंग करते नहीं है। अनिल त्रिवेदी चौबीस मैच में छत्तीस का एवरेज, ग्यारह सौ सैंतालीस रन, इनसे थोड़े से ऊपर में बैटिंग करते हैं, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है, देखो 24 मैच में बंदे ने 1100 बनाया, 50 मैच में 1300 बनाया, तो कौन ज़्यादा बैटिंग किया? 36 के एवरेज से अनिल त्रिवेदी थोड़े से विद बैट ज़्यादा सक्सेसफुल, इवन विद बॉल भी डिसेंट। रोहन वसावा 30 मैच में 32 का एवरेज, डिसेंट माना जाएगा, इनका आसपास ही है ऑलमोस्ट, बट हाँ एक सौ चौवन ओवर है। देखो थोड़े से मैच ज़्यादा खेल के ना इनसे थोड़े से ओवर भी कम डाले, बट हाँ विकेट निकाले, विकेट निकाले, तीस विकेट निकाले रोहन रोशन वसावा, तो आपको ना एज अ ऑलराउंडर प्ले करते हुए दिखेगा बैटिंग सेक्शन से अनिल त्रिवेदी, रोशन वसावा। बट कितने नंबर ऑफ बॉलर खेल रहे हैं देख लेना एक बार, रिपीट करूँ, कितने नंबर ऑफ बॉलर खेल रहे देख के इन दोनों को as a bowling all as a allrounder के रूप से आप ट्रीट कर सकते हो। अगर तीन और चार से कम बॉलर खेला तो जरूर से एज अ ऑलराउंडर के रूप से आप ट्रीट कर लेना। मदनी शायद बीस मैच में एक सौ तिरसठ रन है, बट ना दो सौ चौंतीस ओवर में उनतीस विकेट है। काम है बेसिकली बॉलिंग से परफॉर्मेंस करना, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है। एक और चीज़ ऐड करूंगा, ज़्यादा बॉलिंग ये मतलब डिसेंट अमाउंट ऑफ बॉलिंग करते हैं, बट हाँ राइट आर्म ऑफ स्पिनर है तो बॉल फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कंपेयर टू बॉल सेकंड। पदियार आपको कहाँ पे मिलेंगे? मिलेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में, बट इन्होंने ना चौवन मैच में सत्तर ओवर डाला, तो इसका मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा बॉलिंग करते नहीं है बंदा, बट हाँ बैटिंग से डिसेंट परफॉर्मेंस है और ओपनिंग कर सकता है। तो गाइस फर्स्ट इनिंग्स में और सेकंड इनिंग्स में ट्राई तो कर सकते हो वन साइडेड टीम में, और इवन गाइस सेफ जाने के लिए ना ले सकते हो। निसाग ने उन्नीस मैच में पैंतालीस विकेट निकाला। देखो विकेट बहुत ज़्यादा है क्योंकि ना कुछ अनलिमिटेड क्रिकेट्स भी खेले, ये ओवरऑल मैच का रिकॉर्ड है मेरा, बट रन से भी कुछ ना कुछ रन है, तो एक अच्छा प्लेयर है। और मैं ना बेसिकली ना बॉल फर्स्ट ऐसे राइट आर्म मीडियम को मिस नहीं करूंगा, आप भी मिस मत करो। बॉल फर्स्ट एकदम से मस्ट, बॉल सेकंड स्टिल मैं बोलूँगा कि ले लो क्योंकि हाईली सिलेक्टेड है, स्मॉल लीग में चैलेंज मत करना। संजय विश्वकर्मा पाँच मैच में बासठ रन, ग्यारह ओवर में पाँच विकेट, फिलहाल इग्नोर करो। शैलेंद्र यादव कमाल का औसत है गाइस, अट्ठाईस मैच में पैंतालीस विकेट, राइट आर्म मीडियम, कमाल का करंट फॉर्म है एंड मेरी टीम का एकदम से मस्ट है शैलेंद्र। देव पटेल विकेट टेकर है, मैंने एकदम से मस्ट पिक लिख दिया, विकेट टेकर है। अठहत्तर मैच में एक सौ छत्तीस विकेट है, सबसे पसंदीदा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बैटिंग से भी स्कोर कर सकते हैं। लक्षित तोकिया बॉल फर्स्ट ट्राई कर सकते हो, ट्वेंटी नाइन मैच में पैंतीस विकेट, राइट आर्म मीडियम। और गाइस बी टुनगारे, गाइस बी टुनगारे ना बहुत सारे अनलिमिटेड क्रिकेट खेले तो उनचालीस मैच में 97 विकेट बहुत ज़्यादा होता है, बट हाँ बॉल फर्स्ट करेगा ना तो टुनगारे हो गया, शैलेंद्र यादव हो गया, दोनों को आप रख लेना, और बॉल सेकंड हुआ ना दोनों में से किसी एक को रख लेना। मैं थोड़ा सा शैलेंद्र जो एक्सपीरियंस ज़्यादा है कंपेयर टू टुनगारे, देखो टुनगारे थर्टी नाइन मैच खेला है, बट रिसेंटली मैंने जो नोटिस किया ना रिसेंट मैचेस में वो शैलेंद्र का परफॉर्मेंस अच्छा है, बट हाँ लास्ट टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में भी टुनगारे अच्छा बॉलिंग किया, तो बॉल फर्स्ट टुनगारे, शैलेंद्र यादव और देव पटेल तो दोनों कंडीशन में आपकी टीम में एकदम से मस्ट पिक होना चाहिए। सी एच ए से मैं बताऊं, आयुष राय ओपन करते हुए दिखेगा अभिजीत कुमार के साथ, प्रोबेबली ध्रुव खेलेंगे one down, Y Gunchala, R Diwan, Ansh Patel. Guys ये जो टीम है ना इनका मुझे बैटिंग ना अच्छा खासा वीक लगा है, तो इस लॉजिक से ना ओपोनेंट से हम लोग ना एक्स्ट्रा मार्जिन ऑफ बॉलर्स लेके चल सकते हैं, जो आपको ना एक्स्ट्रा मार्जिन देगा इस मैच में, जो हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इस टीम से प्रमुख बॉलर यशवंत सिंह और पी गोदादरा होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। और अंश पटेल ना एज अ डिफेंशियल पिक हो सकते हैं अपनी आपकी टीम में। इनसे अगर देखोगे ना बॉल बैटिंग से आयुष राय ने छियासठ मैच में उन्नीस का एवरेज है, कंपेयर टू इनके दूसरे वीकी इनके एवरेज कम है। ये सिलेक्शन भी इनका लेस है और ये थोड़े से वीक टीम से बिलोंग कर रहा है, तो शायद वीकी से भी आपको कम पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि ओपोनेंट ना ज़्यादा विकेट निकाल सकता है तो ओपोनेंट को वीकी भी ज़्यादा अटेम्प्ट मिल सकता है उनको स्टंपिंग और रन आउट कैचेस वगैरह का। तो मैं क्या करूँगा, चैलेंज नहीं करूँगा, पब्लिक पिक के साथ जाऊँगा और आयुष राय को अपनी टीम से ड्रॉप करके रखूँगा फिलहाल अपने टीम में, ठीक है। ध्रुव एंड पटेल एट्टी सेवन मैच में थर्टी एट का एवरेज, अच्छा खासा एवरेज है।
बट हाँ बहुत ज़्यादा अंडर 19 क्रिकेट खेला है तो एवरेज हाई होना चाहिए क्योंकि वहाँ पे थोड़े से कंपटीशन कम होता है। स्टिल अच्छे प्लेयर्स आते हैं अंडर 19 से, बट फिलहाल मैं फर्स्ट मैच में अपनी टीम में बैक नहीं करने वाला। बट आप चाहो तो ले सकते हो, चाहो तो रोटेशन करके यूज़ कर सकते हो, ठीक है। राजवीर यादव छः मैच में 186 का एवरेज से तीन सौ इकहत्तर रन है, बट हाँ अंडर 19 क्रिकेट खेला है, जूनियर लेवल में खेला है, तो फिलहाल मैं इग्नोर करूंगा और जनता इनको नहीं ले रहा है और मैं चैलेंज करके इनको अपनी टीम में नहीं रखूंगा। रियाज दीवान बॉल फर्स्ट ज़्यादा बेटर हो जाते हैं क्योंकि ना 10 मैच में 25 ओवर विकेट है, एक सौ छिहत्तर ओवर है, नंबर ऑफ ओवर्स अच्छे खासे है, बट हाँ बहुत सारे अनलिमिटेड क्रिकेट खेला है, अच्छे रिसेंट फॉर्म है। मैंने जब नोटिस किया था इनको विकेट मिल रहा था ऑलमोस्ट हर मैच में। लोअर ऑर्डर बैट्समैन है and might ball in death, हाँ एक आधा मैच में ना बंदे ने डेथ में भी बॉलिंग डाला है। तो गाइस मेरे हिसाब से ना देखो एकदम से तो मस्ट पिक नहीं है, चैलेंजिंग है क्योंकि जनता इनको इग्नोर कर रहे हैं, बट हाँ बॉल फर्स्ट बेशक आप एक एक्स्ट्रा बॉलर या फिर एक एक्स्ट्रा कुशन के रूप से आप इनको इग्नोर यूज़ कर सकते हो। याथार्थ गुंजाला पचपन मैच में ना इकतीस का एवरेज से अच्छा खासा रन है, बहुत सारे अनलिमिटेड क्रिकेट खेला है। फिलहाल मैं नहीं लूँगा, प्योर बैट्समैन जो मिडल ऑर्डर में बैटिंग करता है, बैट फर्स्ट ट्राई करने से कर सकते हो। जय चावड़ा बयालीस मैच में ना सत्तासी विकेट है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, एक ही चीज़ खराब है। स्टिल मैं मानता हूँ कि ना डोमेस्टिक क्रिकेट में specially ball ball first right arm off spinner बहुत सा ज़्यादा की रोल प्ले करते हैं क्योंकि इनको अक्सर ओपोनेंट सोचते हैं कि चलो टारगेट करते हैं और एलिवेशन नहीं मिलता। मैं बार बार बता रहा हूँ इस ग्राउंड पे भी जो भी बैट्समैन उठा के मारने का कोशिश करेगा उसको दिक्कत आने वाला है और रन ज़्यादा बनेंगे नहीं, ऐसा मुझे लग रहा है। ग्राउंड डायमेंशन देख के भी मुझे डिसेंट डायमेंशन लगा, ऊपर से जो पीच है वो भी गाइस मुझे लग रहा है कि बॉलर्स को हेल्प करेगा ज़रूर से। जैनिल भट्ट 89 मैच में एक सौ इकहत्तर विकेट है, बहुत ज़्यादा विकेट है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बॉल फर्स्ट एकदम से मस्ट हो जाते हैं, आप ड्रॉप मत करो एंड एक्स्ट्रा बॉलर लेके चलो, एक्स्ट्रा कुशन होगा। केयूर कालेना 28 मैच में बयालीस विकेट, राइट आर्म मीडियम करते क्या है, राइट आर्म मीडियम, तो बॉल फर्स्ट इंपॉर्टेंट है, बॉल सेकंड शायद मैं ना लूँ, बट एक चीज़ क्या है ना, most of the time balls in power play मैंने अक्सर देखा है कि इनको डेथ कर, नहीं करते हुए देखा है, ठीक है। इनका मैंने तीन मैच का मैं देख रहा था, रिव्यू कर रहा था तीन मैच में क्या कर रहा है बंदा, तो तीनों मैच में मैंने देखा कि ज़्यादातर ओवर्स अपने पावर प्ले में करते हैं, चार से तीन ओवर, और उसके बाद आते नहीं है। अब ये न्यू टीम होंगे तो शायद यहाँ पे इनका रोल भी डिफरेंट होगा, वहाँ पे रोल अलग था, बट मैं प्रेफर करूँगा कि आप अगर बॉल फर्स्ट करता है तो लो, बॉल सेकंड करता है तो शायद आप इग्नोर कर सकते हो क्योंकि डेथ यूज़ होते भी नहीं है ऐसे भी। Pratik Godadara 69 match right arm medium, ये ना डेथ करते हुए दिखेगा, हाई चांसेस है कि डेथ करते हुए दिखेगा ये और यशवर्धन सिंह, तो इसलिए ना मैं शायद काले को नहीं लूँगा। सीनियर लेवल एक्सपीरियंस प्लेयर है, might ball in death, 69 match में एक सौ छियालीस विकेट है, कमाल का औसत है, कमाल का प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस, स्पेशली बॉल फर्स्ट मेरी टीम का कैप्टन बनेगा क्योंकि मुझे लग रहा है दो विकेट तो मिल सकता है बंदे का। जयचंद चौवन मैच में छियासठ विकेट है, डिसेंट रन है। यशवर्धन सिंह है 63 मैच में 120 विकेट है, देखो औसत देखो ऑलमोस्ट दो विकेट पर मैच। हाँ बहुत सारे अनलिमिटेड क्रिकेट खेला है, दस ओवर के मैचेस खेला है, but still as a bowler बहुत सक्सेसफुल। और हाँ बैट्समैन भी खेल सकते हैं गाइस, ठीक है, मतलब बैटिंग भी कर लेते हैं मिडिल ऑर्डर में, तो क्यों ना मैं इनको और इनको जो चार चार ओवर करते हुए दिखेगा, बैटिंग से भी परफॉर्मेंस देते हुए दिखेगा। हाई चांसेस है कि दोनों में से कोई एक एटलीस्ट डेथ तो पक्का करेगा। तो बॉल फर्स्ट मैं इन दोनों को ही कैप्टन वाइस कैप्टन यूज़ करूंगा। अंश पटेल डिफेंशियल प्लेयर जो चौवालीस मैच में सैंतीस का एवरेज से कुछ रन है, बट हाँ बहुत ज़्यादा विकेट। ऊपर से ना लेफ्ट आर्म चाइनामैन लिखा था इनका, तो शायद ये आपको चाइनामैन बॉलिंग करते हुए दिखेगा। बॉल फर्स्ट अच्छा खासा पिक होगा, बड़ौदा अंडर नाइनटीन के लिए भी खेला है और बढ़िया सा पिक है गाइस। कैप्टन चॉइसेस में पी गोदादरा एक पंत होंगे आपकी टीम में। सुकृत पांडे सेफेस्ट पिक है मेरे हिसाब से, और डी पटेल ना डिसेंट विकेट टेकर है, तो ये कुछ प्लेयर है। देव पटेल अच्छे ऑप्शन है, बट ना देखो सुकृत पांडे थोड़े सेफ है। पी गोदादरा के साथ मैं फिंगर क्रॉस करके रखूंगा और शायद मेरा टीम का ये कैप्टन बनेगा या फिर वाइस कैप्टन बनेगा जरूर से, ठीक है। यशवर्धन सिंह बॉल फर्स्ट या फिर शैलेंद्र बॉल फर्स्ट यूज़ करना। निसार और जे चड्डा ना डिसेंट पिक है, बहुत खराब पिक नहीं है, शायद मैं यूज़ ना करूँ क्योंकि दोनों ना एकदम राइट टू राइट ऑलराउंडर है नहीं, दोनों ज़्यादा बॉलिंग ऑलराउंडर है, तो मैं प्योर बॉलर को ही कैप्टन बना दूँ। वाइस कैप्टन रहा सुकृत, कैप्टन रहा पी गोदादरा। गोदादरा बैटिंग से और बॉलिंग से स्पेशली बॉल फर्स्ट जरूर विकेट निकालेगा, और ये ना बैटिंग फर्स्ट करेगा तो कैप्टन यूज़ कर सकते हो। अंश त्रिवेदी है, आर वसाबा है हमारे पास जो आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकता है, दोनों प्लेयर। निसा एन पटेल हो गया, शैलेंद्र यादव, देव पटेल, ये दोनों इस टीम का प्रमुख बॉलर है। फिर निसाक पटेल, मैंने तीन बॉलर ले लिया इस टीम से। पी गोदादरा, अंश पटेल और गाइस यहाँ पे है कौन, यशवेंद्र सिंह, तीनों बॉलर है हमारे पास, और चौथा बॉलर हो गया जे चार्डा। तो मैं जब मैक्सिमम बॉलर ट्राई किया, यहाँ पे सभी बॉलिंग कर सकता है और मैं ना ज़्यादातर बॉलर्स को ही प्रेफर करूँगा अपनी टीम में, क्योंकि कोई भी बॉलर दो विकेट निकाल सकता है, बट बहुत नम कम बॉलर बैट्समैन आपको ना पचास प्लस स्कोर करते हुए दिखेगा। तो एक्स्ट्रा बॉलर मतलब extra cushion. Final update, future update after toss Telegram पे आ जाएगा, तो जरूर से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you yes bye.